असलामू आलेकूम आज आप इस वीडियो में देखेंगे फ्रोक का न्यू डिसाइन ये मेरे पास टोरी है जो मैं फ्रोक के उपर लगाऊंगी कप्रे को कर लिया है द्रम्यान से फोल्ड जितनी लेंट तयार चाहिए उससे दो इंच ज्यादा लिए है अब उपर से आठ इंच पड़कर तीरी का निशान लगाया है चुराई में और लेंट में भी ये निशान इतना ही लगाया है इदर से मुझे जितनी तयार खुली चाहिए उससे एक से देर इंच मैं ज्यादा रखूँगी अब इसे नीचे तक कट कर लूँगी जैसे मैंने एलाइन फ्रोक कट करनी है जितनी मुझे खुली तयार चाहिए न उससे ये मैंने एक से देर इंच ज्यादा रखी है क्योंकि ये फ्रोक है इसके दिरम्यान में प्लेट डलेंगे डोड़ी अटैच होकर फ्रन्ट साइड इसकी मैं तोड़ी सी श्याट रखूंगी और बैक साइड ग्लैंध में ये पूरी रखी है मैंने चेपी के अदर से मैंने बोटनैक कट कर लिया है बैक साइड का सिंपल और फ्रन्ट साइड में एक कट रखा है साइडों से कप्रा अंदर की तरफ फोल्ट करके इसके उपर स्लाइ लगा लिए है हाँ जी तो अब इसे करूँगे मैं कमीज के साथ अटेच अंदर से ये जो एक्स्ट्रा कप्रा है इसे कट करके गुलाई में तीन से चार कट्स लगा लिए है एक कट दिन मियान मिल गाया है और अब इसे कर लूँगे मैं सीधा अब ये देखें ये जो बैक साइक कगला है इसकी चेपी अंदर की तरफ फोल्ड करनी है फ्रंट साइड पर और इसके उपर लगा लिए है मैंने स्लाई इसकी फिटिंग के स्लाई भी मैंने लगा लिए है फिटिंग से मैंने स्लाई को टाइट नहीं किया बिलकुल सीधी स्लाई लगाई है अब एक निशान मैं 15 से 14 इंश तक लगाऊंगी लैथ में अब ये जो मैं आइरन के साथ निशान लगाऊंगी ना इसके उपर रखकर मैं डोड़ी लगा लूँगी कपड़े के उपर हलके से प्लेड डाली है बैक साइड और फ्रेंट साइड दोनों पर इधर से मैंने डोड़ी को डबल कर लिया है ये एक साइड पर है डोड़ी का रिजाइन विल्कुल दिर्मियान में नहीं रखा मैंने देखने में अच्छा नहीं लगेगा हाँ जी तो ये है जिसकी बैक साइड और ये है फ्रेंट साइड ये है फोके स्लीव्स लैंट में ये पूरे है ये वो कप्रा है जो साइड से निकला था बॉर्डर ये वाला कप्रा दो इंच का है इसके आगे मैं स्मोसा लाईस लगा लोगी एक स्लाई के अंदे मैंने स्मोसा लाईस और जो कप्रा था ऊपर वाला इससे इसताना से रखकर स्टीच कर दिया है अब एक स्लाइज के उपर लगा लिए है और स्लीव्स हो गए हैं तयार तरले केंदे से हाँ डाल कर गुलाई में रखकर इसे अटाश कर दिया है वीडियो ची लगी तो लाइक करें शेयर करें और अगर चैनल पर निवा तो सब्सक्राइब कर दें चैनल को और फ्रोक हो गए है तयार थाल कर दो सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर दें लाइब कर दो